दिवास में पिता पुत्र कटलरी का समान बाइक पर लेकर बीर्चा के ओर जा रहे थे उसी दोरान कंटेनर की टककर से दोनों बाइक से नीचे गिर गए जिसमें दोनों गंभी रूप से घायल हो गए दोनों गहलों को एंवुलेंस से जुला चिकसाले लेकर आए जहां दोनों का प्राक्मी गुप्चार कर दोनों को गंभी रवस्ता में इंदोर रैफर कर दिया जानकर के नसार देद रात को बाइक पर सवार होकर कटलरी का स्तामान लेकर राजेश जेन वो उनका पुत्र पत्मेश जेन इंदोर से विर्चा की ओड जा रहे थे मक्सी रोड से तक ग्राम पिपलिया सडक चुड़ा है कि समीप इनके पीछे से आ रहे कंटेनर ने टककर मार दी जिसमें दोनों पुत्र पुत्र के हाथ पर कंटेनर का टायर जड़ गया घटना के सुछना मनते ही मोके पर एक्सवार्ट एविलेंस पहुची और दोनों घायल पिछे से अप लोग पिछे से ट्रक वाला हो टेकर के जो निटला संदे कट मारा अम लोग इसलिप होई गाड़ी अचा का हैसे आप लोग बाइट से अम लोग तो मेरे बच्चे का हाड तो दीया और तेर में राइट साइड आपको पिर या कुन लाया कैसे आया तो आए आ प्रत्मेश जेन निवासी बेरचह और यह इंदोर से मक्सी इंदोर से बेरचह जा रहे थे कटलेरी का समान लेकर इनको प्रात्मी को पचार देँ अधे हैं तुमिलर वाइक से थे और पिछे कंटेनर थोका गया एक 18 साल के प्रतमेश पिता राजेश्क 18 साल का बच्छा है वो हिंदोर से उसके घर बेट से जा रहे थे तो यह अपने पिपलिया के पास में एक इसा उनका बता ना है कि ट्रट ने उनको कट मार दी तो जिसके बाद उसकी बहुत तुम्भी रहलत में उसके लेका है जो सीदे हाथ की वड़ी है और लगवारी आगे थी अपने प्रात्मी कुचार करके उसको इंदोर के लिए रहत लिए जै कितने लोग थे सरीगा उसमें दो लोग थे एक लड़का था और उसके पापा थे पाप जिए कोनी के रिपोर्ट